हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे, स्विंग ट्रेडिंग। यह वीडियो आपको बताएगा कि स्विंग ट्रेडिंग क्या होती है, यह कैसे काम करती है और इससे मुनाफा कमाने के लिए किन रणनीतियों का उपयोग किया जा सकता है। अगर आप शेयर मार्केट में निवेश करने की सोच रहे हैं या स्विंग ट्रेडिंग की शुरुआत कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेहद उपयोगी साबित होगा। स्विंग ट्रेडिंग क्या है? स्विंग ट्रेडिंग एक ऐसी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है जहां निवेशक शेयर या अन्य एसेट्स को कुछ दिनों से लेकर कुछ हफ्तों तक होल्ड करते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य यह होता है कि छोटी और मध्यम अवधि में होने वाली कीमत की उतार-चढ़ाव से मुनाफा कमाया जाए। स्विंग ट्रेडर्स लंबी अवधि के निवेशक नहीं होते, बल्कि वे short to medium term price movements का फायदा उठाते हैं। स्विंग ट्रेडिंग कैसे काम करती है? स्विंग ट्रेडिंग में प्रमुख रूप से टेक्निकल एनालिसिस का इस्तेमाल किया जाता है ताकि एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स को सही तरीके से पहचाना जा सके। स्विंग ट्रेडर्स दो तरह के बाजार स्थितियों का उपयोग करते हैं। एक, बुलिश ट्रेंड, अप ट्रेंड। जब स्टॉक की कीमत लगातार बढ़ रही होती है तब ट्रेंड को देखकर निवेशक स्टॉक खरीदते हैं। जैसे ही स्टॉक एक अपेक्षित उच्च स्तर पर पहुंचता है, निवेशक उसे बेचकर मुनाफा कमा सकते हैं। दो, बेयरिश ट्रेंड, डाउन ट्रेंड। अगर कीमत गिर रही हो तो शॉर्ट सेलिंग की जाती है, जिससे कीमत गिरने के बाद कम कीमत पर स्टॉक को खरीदकर वापस बेचा जाता है। स्विंग ट्रेडिंग के लिए रणनीतियां। स्विंग ट्रेडिंग की कुछ प्रमुख रणनीतियां निम्नलिखित हैं। एक, मूविंग एवरेजेस का उपयोग। मूविंग एवरेजेस का उपयोग स्टॉक की ट्रेंड दिशा का विश्लेषण करने के लिए किया जाता है। जब कीमतें मूविंग एवरेज से ऊपर होती हैं तो यह एक सकारात्मक संकेत हो सकता है और इसके विपरीत जब यह नीचे जाती है तो यह गिरावट का संकेत देता है। दो, relative strength index RSI. RSI एक महत्वपूर्ण इंडिकेटर है जो बताता है कि कोई स्टॉक ओवरबॉट, ओवरबॉट या ओवरसोल्ड, ओवरसोल्ड स्थिति में है। यह स्विंग ट्रेडर्स को सही समय पर ट्रेड करने में मदद करता है। तीन, सपोर्ट और रेजिस्टेंस। सपोर्ट वह स्तर होता है जहां स्टॉक की कीमत नीचे नहीं जाती और रेजिस्टेंस वह स्तर होता है जहां कीमत रुक जाती है। इन लेवल्स का सही इस्तेमाल करके स्विंग ट्रेडर्स सही समय पर एंट्री और एग्जिट करते हैं। स्विंग ट्रेडिंग के फायदे और नुकसान। स्विंग ट्रेडिंग के कुछ फायदे हैं। लचीलापन। स्विंग ट्रेडर्स को अपने ट्रेड्स को हर दिन मॉनिटर करने की आवश्यकता नहीं होती। कम समय में रिटर्न। स्विंग ट्रेडर्स थोड़े समय में अच्छे रिटर्न हासिल कर सकते हैं, खासकर जब वे सही ट्रेंड पकड़ते हैं। हालांकि इसके साथ कुछ जोखिम भी जुड़े होते हैं। बाजार की अनिश्चितता। कीमतें हमेशा उम्मीद के अनुसार नहीं चलती, जिससे नुकसान हो सकता है। चार्ट्स और एनालिसिस पर निर्भरता। सही एनालिसिस के बिना स्विंग ट्रेडिंग जोखिम भरी हो सकती है।
स्विंग ट्रेडिंग में सफलता के लिए टिप्स। एक, stop loss. Stop loss set करें। ट्रेडिंग में जोखिम को कम करने के लिए हमेशा स्टॉप लॉस लगाएं ताकि नुकसान को नियंत्रित किया जा सके। दो, टेक्निकल एनालिसिस सीखें। चार्ट्स और इंडिकेटर्स को समझें क्योंकि स्विंग ट्रेडिंग में यह महत्वपूर्ण होते हैं। तीन, मार्केट की खबरों पर ध्यान दें। स्विंग ट्रेडिंग के लिए सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस ही नहीं बल्कि मार्केट की खबरें भी महत्वपूर्ण होती हैं। किसी भी कंपनी या सेक्टर की बड़ी खबरें स्टॉक की कीमत को प्रभावित कर सकती हैं। तो दोस्तों, स्विंग ट्रेडिंग एक ऐसा तरीका है जहां आप शॉर्ट टर्म में मुनाफा कमा सकते हैं, लेकिन इसके लिए सही ज्ञान और रणनीतियों का होना बेहद जरूरी है। उम्मीद है इस वीडियो ने आपको स्विंग ट्रेडिंग को बेहतर तरीके से समझने में मदद की होगी। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी राय कमेंट्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।